जैहें दोस्तों मैं विक्रम कुमार मिशन कंपटिटिव के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है तो चलिए हम आज मिशन का टाइप चार लेके चल रहे हैं आज बहुत ही इंपॉंडेंट आपका चार है वो तो ध्यान देने वाली बात है कि कैसे क्या होगा यानि आपको दूदे जो बैपार बैमान गॉला वाला कोस्टन आपका रहता है कि कैसे आपका इस तरह का प्रस्न बहुत ज़्यादा रहता है कि एक बैमान गॉला क्रेमूल पर बेचने का दावा करता है फिर भी वह लाव कमाता है तो कहने का मतलब कोस्टन ये कह रहा है आप कि एक दूद विग्रेता दूद को क्रैमूल पर बेजने का दावा करता है लेकिन वह दूद में पानी मिलाकर बेजता है और 20% लाव कमाता है वह पर्ति 3 लिटर में कितना एमेल पानी मिलाना चाहिए वहीं मुझे कोस्टन कहा है तो ध्यान देने वाली बात यह है कि कोस्टन आपका है कि एक दूद विग्रेता दूद को क्रैमूल पर बेजने का दावा करता है लेकिन वह दूद में पानी मिलाकर बेजता है और 20% लाव कमाता है वह पर्ति 3 लिटर में कितना एमेल पानी मिलाता है तो बात यहां आती है कि कोस्टन आपका कहता है कि सबसे पहले बात यहां आ रहे कि एक दूद विग्रेता दूद को क्रैमूल पर बेजने का दावा करता है तो हम बताना यह चाहरे है कि अगर दूद को क्रैमूल पर बेजने का दावा करता है तो ऐसा कोई आदमी नहीं है क कि वो दूद्ध को क्रामूर पर बेजकर वो लाव कमा ले इसका मतलब है कि दो ही चीज कर सकता है चाया तो वाट का कम परियोग कर सकता है या तो वह क्या कर सकता है कि उसमें पाने मिला सकता है और हमें एलिगेशन पढ़ रहे हैं मिस्रन पढ़ रहे हैं तो मिस्रन में पानी निकालने की बात कर रहा है तो चलिए पोसान आपका है उस पे आते हैं तो सबसे पहले हम दावा करते हैं कि यहां हमको पूछा है कि बताएं तो सबसे पहले तो मुझे ये देखना होगा कि milk और water का दोनों का मुझे ratio बताना होगा कि milk और water का ratio क्या होगा लेकिन बात यहाँ आती है कि पहले समझना है माल लेते हैं कि एक लीटर अगर आपके पास दूद खर दे तो एक लिटर दूद करते माम लेते हैं 40 रुप का अब बजार में माम लेते हैं 40 रुपे दूद भी करा है और देहाख में आप जाकर के गौँ में जाकर के आप 40 रुपे परती लिटर अगर दूद आप देशते हैं तो साइब आपको लाव नहीं होगा लेकिन वह क्या करेंगा कि वह लाब भी कमाएगा तो यहां पहले हैं सिस्टम करते हैं कि यह तो आपका सिर्फ मिल्क है लेकिन हम इसमें आप लिटर अगर हाफ लिटर इसमें हम क्या बना दे इसमें वाटर को जोड़ दे तो आपका अंसर हो जाएगा यह टोटल जो दूद होगा वन पु पानी का कोई पैसा नहीं जोड़ा जाता है इसलिए ठ्याल रखे कि पानी में कोई जो होता है वह पानी का कोई भी मूल जो आपका कोशन होगा उसमें आप नहीं जोड़ेंगे तो बात यहां आती है कि हाफ लिटर अगर मिला दे तो आपका अंसर हो जाएगा एक पुर्णा देंगे, तो कोई आदमी क्या कहा, की एक लिटर जो है, उसमें बेच दिया, हम तो 40 रुपिया आ गया, बात आती है कि 40 रुपिया एक लीटर बेच दिया तो बड़ा ख़ाला जो होगा, बड़ा खुसी महसंुस करेगा, क्या मेरा पुंजी जो है, भो क्या हो गया, निकल गय वो जो है वो पानी का पैसा है और हम जानते हैं कि अगर जो पानी का पैसा होगा वो लाव होगा क्यों क्यों हम जानते हैं कि पानी का पैसा जो है व मैथ में इंक्लूड नहीं किया जाता है यानि इससे सावित होता है कि जितना हम पानी मिलाएंगे उतने ही मेरा क्या होगा ल मिला आएंगे उतने ही मेरा लाव होगा तो कोस्टन में कहता है कि दूद को क्रैमल पर बेजने का दावा करता है वह दूद में पानी मिलाकर बेजता है और यहां देखिए वह 20% का लाव कमाता है तो अगर 20% का लाव कमाता है इसका मतलब है कि अगर वाटर की बात करें तो ज प्रसने में नियत भी देता है तो नियत हम अटेंड करेंगे और नहीं तो सीधा कोस्टन पर हमाते हैं क्या कह रहा है कि अगर माल लेते हैं मिल्क और वाटर है प्रसन को बना देते हैं if 100 को पर सेंट कोई लाव कमाता है तो आपका अंसर हो जागा 10 अनुपाती इसका मतलब 10 लिली अगर किया उटर कोई पानी मिला देता है तो उसको 50 परसेंट का लाव होगा लेकिन अगर milk और water की बात करें अगर यह 100% है और अगर यहां माल लेते हैं 100% है दोनों को cut करेंगे तो आपका अंसरेक अनुपात यह इसका मतलब यह होता है कि यारी 100% मतलब एक में एक लिटर अगर कोई पानी मिलाता है तो इसको 100% के बराबर लाब होता है इसलिए जितना वो पानी मिलाएगा उतने ही लाब होगा तो पहले हमको 20% लाब चाहिए तो पानी पानी का जितना कहेगा जितना लाब कमाएगा पानी तरफ देज देंगे यहां 5 होगा यह जो निकला वो milk और water का रेशियो निकला आए हम नियत यूज़ करते हैं नियत कह र आरा इसको बगल में गुना करेंगे तिन गुना च्शे आपका अंसर एक बटा दो हम जानते हैं कि यह लीटर में आरे लेकinky एमिल में पूछा है तो 1000 से हम गुना कर देंगे और 1000 से गुना करेंगे तो यह जो लिटर था वो ml में बदल जाएगा आपका अंसर जो होगा 500 ml के बरावर होगा यह आपका अंसर है तो ध्यान में रखना है कि अगर ऐसा question आया तो आप ऐसे कर लेंगे ऐसे बना लेंगे तो चलिए हम आगे इस तरह का question आपको लेके आते हैं उसी तरह से आपका दो question है आप दोनों question में बहुत लोगों को परसानिया होती है confusion हम confusion को दूर करना चाहते हैं आपको पढ़ना है तो confusion को दूर करना है क्योंकि आप confusion अगर आप दूर रख नहीं किजिएगा concept clear करते हैं और concept अगर clear है तो सारा math आप जैसे चाहें वैसे बना सकते हैं तो चलिए आए देखिए दोनों में आपका similarity दोनों एक ही जगान question लिख चुके हैं दोनों में आखिर क्या difference है क्या आपको करना है यहां पर बाते हम आपको समझाते हैं तो चलिए question आपका कहरा है कि पानी के साथ अस्प्रीट को किस अनुपात में मिलाया जाए कि मिस्रण को लागत मुल पर बेचने से सुला पुर्णाम दूबटा 3% लाव मिले तो चलिए अभी जो question है वहाँ भी यही question था हम बताया थे कि जितना लाव अभी first question आपको बताया थे कि जितना उसमें लाव होना चीए उसी के मताविक यहाँ काम करना है तो हम जानते हैं कि जितना लाव कमाएगा उतने ही पानी मिलाएगा तो हम दूद में पानी मिला रहे थे अभी अस्प्रीट तो पैसा से मिलता है लेकिन पानी जो मिलता है वो पसीना आने लगता है और गर्मी में तो और पसीना शुरू हो जाया है कि यहाँ पर सोजना यह कि कैसे यहाँ पर करना है तो सबसे पहले बात आती है कि हमको पूछा है मिल्क और वाटर का रेशियो क्या होगा पाणी के साथ अब आयत ध्यान दिएगा कोश्चन यहीं पे आपको है पानी के साथ अस्प्रीट और यहां है अस्प्रीट के साथ पानी तो पानी के साथ अस्प्रीट है और अस्प्रीट के साथ पानी है तो यहां पानी के साथ इसका मतलब है कि पहले बाटर पहले लिखाएगा और अस्प्रीट बाद में लिखाएगा इसका मतलब है कि पानी के साथ अस्प्रीट को कि सनुपात में मिलाएज़ा जो आपसर हमाँ दोनों रखता है जिससे कन्फूजन लोग को हो जाता है जैसे यहाँ वाटर और अस्प्रीट है इसका मतलब है कि दोनों का जो कत्रीज़ा है वो अलग अलग है तो पहले यहाँ नाम आया पानी का उसके बाद रखेंगे वाटर रखेंगे बाद रखेंगे इस तब को पता है कि स्क्रीट जो होता है वो 100% के ब्रावर होता है इतनी बाते आपको समझ लेनी होगी क्योंकि हम जानते है कि स्क्रीट जो है वो पैसा से मिला होगा वाटर जो मिला होगा वो पानी से मिला होगा वो पैसा से मिला होगा और आप तो जानते हैं 648 दूपचास यानि यहां 50 बटा क्या होगा 3 होगा अनुपात लगाएंगे % से % कैंजिल होगा 50 दुना 100 होगा अंसर आपका 1 अनुपात 6 होगा लेकिन बात आते हैं कि यह वादर और स्पीड होगा option में क्या रहता है कि आपका 6 अनुपात एक भी रहता है और option में B में मान लेते हैं कि एक अनुपात 6 भी रहता है और भी C में option आपका 3 अनुपात 2 हो गया और D में option आपका 2 अनुपात 5 हो गया एक ही में ऐसे ही रहता है छे अनुपात एक अन्जर तो सब लेके आ रहा है छे अनुपात एक नहीं तो एक अनुपात छे लेकिन कंफ्यूजन क्या होता है कि लोग यह भी मार क्या जाते ही मार क्या जाई है तो महां गलत हो जाएगा जो भी होगा हो सही ही होना जी क्यों होना करना है दोनों में क्या असमानताएं हैं उसके बारे में चर्चाहूं कर रहे थे कि जिससे आपको जो मौखिक यहां पाँ अनुपाद लिखना हैं आपको जो उसको कर लेना है लेकिन आपको यहीं करना होगा कि जो पहले अनुपाद रहों के साथ आएगा तो लगता है दोनों में confusion यारे जिसके साथ मिलाना है तो पहले water को लिखना है और यहां spirit की बात आए तो यहां spirit लिखना है लगता है दोनों question में आपको जो क्या समान दाए हैं दोनों question हम आपके पास रख चुके हैं आसा है किस तरह के question जो एक जाम में आप गलब कर करके नहीं आएंगे आप बना के आएंगे फसना नहीं चाहिए तो चलिए हमें question आगे देखते हैं अगला question question है आपका की 40% के 10 ml विल्यन में 20% का 15 ml विल्यन में लाया गया है तो विल्यन की सक्थि क्या होगी आईए पहले हम आप लोगों को शक्ति के बारे हम समझ्झाते है कि आ खिर शक्ति क्या है तो चलिए सक्थि की बात करें तो अगर हम आ लेते हैं कि हम दूद पीते हैं तो मिलक और अगर वाटर की बात करें तो अगर हम बोलें कि 90% मिलक है और 10% अगर वाटर है तभी तो दोनों मिलाएंगे तो 100% के बरावर होगा इसका मतलब है कि अगर आप से पूछ लिया जाए कि अगर दूद पीते हैं तो मेरा इसमें सकती क्या है तो कहने का मतलब है कि हम बो 90% ही सकती मिल रहा है दस परसेंटों पाने मिलें इसका मतलब अगला अगर हम कह दे कि एक लिटर हम दूद पीते हैं दिन वर में और माल लेते हैं कि इसमें हम क्या है एक हजार एमल है अगर एक ह पानी है यह बाते आपको समझना है तो बात हम बता रहें कि यहां जो 800 ml है वो मिल्क है 200 ml जो है वो वाटर है तो अगर आप से पूछ दे कभी-कभी होता है कि अगर हम बात करें कि 1000 ml पीए इसकी सक्ती क्या है तो आप कहेगा कि इसकी सक्ती जो है 800 ग्राम है कभी-कभी आप फैटा हुआ है आदा लीटर दूद्ध फेटा हुआ है इसका मतलव है एक लिटर तो जरूर पी रहे है हम पी रहे हैं कि फाइदा जो कर रहा है उसकी सक्ती जो मिल रही है हमको V 9.000 के पराबहर मिल रहे है 500 ml के बराबहर मिल रहा है इसका मतलब है कि जो original चीजे होगी उसी से हमको सकती मिलेगा पानी से कोई सकती नहीं मिलता है जरूरत के मताबिक लेकिन कहने का मतलब है कि दूद का अलग चीज और पानी का अगर हम दूद और पानी की बात करें तो इसमें सकती क्या है दूद का तो आपको कहना होगा 800 ml इसमें 200 ml से लेना देना नहीं है तो आई अगर पानी की सक्ति पुछेगा तो आट सो एमेल लेकिन आईए आप क्या करता है 40% के 10 एमेल विलियन में 40% के 10 एमेल विलियन में तो 10 एमेल है तो अगला कहता है यहां 20% के कितना 20-परसेंट क्या कामत लगुदय में गया है जब एक सकति क्या करणा है निकालना भूए यह तही जब办 इन पिंकितना है अलकोहल इतना है यह सोडियमित न इतना है अलग अलग पदार्थ मिलकर डाटा की 4%, 5%, 6% लिखा हुआ उपर तो ठीक है बट अंदर में क्या डाला हुआ है इसी चीज़ को हम बाते करते हैं बहुत सारे कंपनी वाले ऐसे करते होंगे कि उसमें डालना है कभी-कभी देखते हूं छापा मादा डी दवा है अपर डालो है तो इसी आपम सेम चीज़े हैं काने काँ तो ओरीजनल दवाई नहीं लिखा है लिख दिया उपर में कि आपका 10% कै यह अलकोहल है और अंधर में 10% अल्कोहल हमने तो पानी है तो फाइदा क्या करेगा तो चलिए कोसर हम पहले के में कि हम 10 ml एक सिरफ लिए और 15 समझाने के दिए तो 15 ml और 10 ml तो टूटल बात करें तो हम 25 ml अगर हम 25 ml पी गए तो उसमें कितना मुझे फ़ादा करेगा उसकी सक्ति क्या होगी वही मुझे निकालना है यह 25 ml कहां से है तो 10 ml और 15 ml दोनों की बात करेंगे तो यह आप ऐसा आएग 14 पर से यह आपको जवह से सोचने में दोनों अपने आप में एक ही चीजे छीजे है एभी फी मिद्य चितना होगा तो हूँ करने हम 40% का 10 ml कि 12 की इतनी होगा और फने 30 होगा एक जरो से एक जरो कहन्सिल होगा और 15 दुना тीस या कर जाएगा पान दुना दस ओर पंतिया पंदह यहां नहीं मिल होगा यहां से आफका 3 ह मिल sum तब 15 यहां तो पी रहें लेकि इसलिए 30 मैल कशीस आमल के ब्रावर कर रहा है तो कशर में पूछा है कि बताएं इसकी सक्ति क्या होनी चाहिए तो सक्ति हम बनाना चाहेंगे तो इसकी सक्ति जो होगा उस साथ होगा कितना से 25 से परसेंट के लिए 100 सब्सक्राइब करेंगे अगले टाइप में हमां करके बताएंगे आए तब तक के लिए जैहिंद